हलो दोस्तों, मैं एक बार फिर आप सब लोगों का स्वागत करता हूँ और अपनी सेडिमेंटरी जियोलजी अबजेक्टिव टेस्स स्रीज को आगे बढ़ाते हुए टेस्ट नम्मर 5 में आप सब लोग का मैं स्वागत करता हूँ आप सब लोगों को आगे बढ़ने से पहले मैं याद दिलाना देना चाहता हूँ कि अगर आप लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज डू सब्सक्राइब और आप लाइक कीजिए, सेयर कीजिए और अपने सेजेशन भी आप सेयर कर सकते हैं मेरे साथ तो चलिए इसी के साथ हम लोग स्टार्ट करते हैं अब्जेक्टिव स्रीज 5 तो फर्स्ट कोश्चन इस दा मिनरल तो मैं आप सब लोग को इनके मिनिंग बता देना चाता हूँ क्योंकि राइट आंसर बताने से पहले यह जान देना जरूरी है कि यह चारो मिनरल्स हैं कौन-कौन से तो पर्वेस्काइट जो बिसिकली होता है यह कैलिशियम टाइटेनियम ओक्साइड मिनरल है तो इसमें ओल्रीडी सिलिका आ चुका है तो फ्यूसाइट है आपका बिसिकली क्रोम माइका होता है और माइका भी में भी हमारे सिलिकेट्स मिलते हैं मैंने आप लोग को मिनरलोजी की लेक्चर स्रीज में इसको डिस्क्राइब किया था तो वहां पर जाके आप डेटेल में इसकी इन्फोर्मेशन ले सकते हैं और यह भी देख सकते हैं कि इस तरह के रेजीम में यह मिलता है फिसकली जो हमारा राइट आंसर है वो है आंसर नंबर वन प्रोघस काहिट क्योंकि इसमें हमें यह कैल्सियum titanium oxide mineral है तो उसलिका इसमें नहीं मिलता है तो यह अंडर सेचुरेट्रीर की बाथ हो रही है तो अंडर सेचुरेट्रीड का मतलब है जिसमें सेचुरेटिस कोंट में भी बताया था कि जो हमारे oids होते हैं, so oids हमारे जो होते हैं, वो concentric form में मिलते हैं basically, तो इसका right answer जो है, वो आपका oids ही है, ठीक है न, intra-clast का तो मतलब है कि आपके clast के clasted form में आ गया, तो obviously जो है, वो आपके किसी भी form में हो सकता है, okay, then question number 3, which one of the following sedimentary structure does not mark the top surface of a bed, so basically, इस question में क्या है कि आपका जो fluid cast हमें option दिया है, current ripple दिया है, wave ripple दिया है, rain prints दिया है, तो यादर कि question को ठीक से पढ़ना है आपको, does not mark the top of a surface of the bed, तो इन सभी options में current ripples भी हमें जो है, वो kinematics बताते हैं, जिसे हम value current analysis करते हैं, wave ripples भी हमारे surface के ओपर develop होते हैं, rain imprints भी हमारे surface के ओपर develop होते हैं, fluid cast हमारे soul cast भी कहलाते हैं, तो fluid cast basically scoop shape के structure होते हैं, जो कि आपके souls के ओपर form होते हैं, then question number 4, in question number 4, which sedimentary structure can be used to decipher top and bottom of the bed, तो basically, options are graded bedding, current ripples, deformational structure, so deformational structure हमें top and bottom को कभी नहीं बता सकते हैं, current ripples हमारे बता सकते हैं, top and bottom को, but यहाँ पे current ripples की भी कहीं सारी classification हैं, जिसमें आपके wave ripples, okay, water flow, जो कि आपकी uni direction दिखाते हैं, तो water flow आपका जो है, वो आपको current, top and bottom बता सकता है, but जैसे की जो ripples हमारे eolian से बनते हैं, वो आपके uni direction से लेके poly direction तक की structure को दिखाते हैं, तो इसलिए इसका right answer है graded bedding, तो no doubt graded bedding जो है ज़्यादा appropriate भी है, और इसके लिए ज़्यादा suitable भी है, ठीक है ना, but यह confusion create कर रहा है current ripples, तो इसलिए right answer is the graded bedding, question number five, ए टर्बिडाइट deposit में show, आप ripple marks and good sorting, current lamination and ripple marks, rain prints and flute marks, graded bedding and poor sorting, तो basically जो है आपके जो टर्बिडाइट्स हैं, वो आपके wash deposition की वज़े से बनते हैं, तो जो wash deposition होता है, sediment का load बढ़ेगा, तो obviously sorting आपका poor हो जाएगा, तो sorting poor हो जाएगा, टर्बिडाइट आपका famous है, bumer sequence के लिए भी, ठीक है ना तो इसमें आपके bumer sequence भी बनते हैं, graded bedding भी develop होती हैं, okay, cross beds भी develop होते हैं, ripple cross beds भी इसमें develop होते हैं, तो basically जो टर्बिडाइट्स हैं, अगर हम इसमें देखे हैं, तो deposit जो होता है, यह आपका किसको कर सकता है, graded bedding को and poor sorting को, यह ही इसका appropriate है, क्योंकि इसमें huge amount of sediment जो वो deposit होता है, तो आपकी जो sorting होगी, वो poor होगी, okay, then micrite, micrite को मैंने आपको एक classification में भी बताया था, जब हम limestone की classification को use कर रहे थें, तो basically micrite क्या होते हैं, हम दो त्रे के element होते हैं, यह पर एक आपका micrite होता है, और दूसरा आपका sparite होता है, तो micrite क्या है, microchrist line calcitic deposit है, और spare side जो है, वो आपका calcite deposit in veins है, यह इसको हम sparse भी कह सकते हैं, यह spray भी कह सकते हैं, ठीक है न, तो यहाँ पर क्या है, कि आपका जो micrite है, option से हमारे fine grain carbonate, a type of stalactite, a similar to mirmekite, hexagonal iron carbonate, तो आप देख सकते हैं, इसका appropriate answer जो है, वो है fine grain carbonates, ओके, then next question is, सभाका हिज्जे, तो सभाका basically क्या होते हैं, coastal area में, super tidal area में यह deposit होते हैं, जो कि आपके mud flats, और आपके sand flats, sand flats को so करते हैं, in which जो है वो आपका, evaporites भी deposit होते हैं, और basically हैं आपके semi-arid से, arid condition में deposit होते हैं, तो सभाका है, इसे super tidal deposit, desert deposit, deep sea deposit, और river terrain deposit, तो इसका basically क्या है आपका, यह coastal area में होता है, तो deep sea में तो ही deposit होगा नहीं, ठीक है ना, river terrain deposit भी नहीं होगा, super tidal deposit में भी यह नहीं deposit होगा, तो यह आपका semi-arid और arid climate में होता है, तो desert में इसका deposit होता है, तो basically आप देख सकते हैं, कि इसमें हमारे option एक super tidal भी है, जो कि इससे काफी match खाता है, ठीक है ना, तो अभी इसमें desert में इसलिए नहीं कह सकते हैं, क्योंकि desert में पानी का कहीं जिकर नहीं है, तो इसमें हम कह सकते हैं, कि जो right answer है, वो है आपका super tidal deposit, ओके, तो super tidal deposit इसका correct answer है, then question number eight, question number eight, which one of the following is formed by the strong way, तो हमारे पास यहाँ पे चार option है, हेरिंग बॉन क्रोस बैट, anti-dunes, longinute, triples, हमो की cross beddings, तो हमो की cross beddings, जो है basically, आपका sandstone में मिलता है, ठीक है न, और ही इसमें energy हमारी high होनी चाहिए, या हम इसको कह सकते हैं, कि यह strong area में develop होता है, lingoid triples, जो होते हैं, हमारे वो generate करते हैं, तो इसका जो right answer है, that is, हमो की cross bedds, हमो की cross bedds, इसका right answer है, then question number next, next is the, bumer sequence is the product of the, यह में पहले भी आप लोगे साथ discuss कर चुका हूँ, कि bumer sequence आपका, turbidity flow process में develop होता है, then question number 10, the environment between the high tide and low tide level of the sea, is known as narratic, littoral, bethel और epsal, इसका right answer जानने के लिए, मैं आपको सारे zone बताता हूँ, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि जो आपका, narratic zone है, वो आपका high tide और low tide को, describe करता है, और फिर bethel region जो है, उसकी depth जो है, more than 200 meter रहती है, और bethel region को epsal region से separate करता है, 400 meter की depth में, तो इसका जो right answer है, that is the narratic environment, ओके, ओके, the next question is, the sedimentary rock without stratification, तो देखें, यहाँ पर हमारे पास चार option दिये हैं, tillite deposit, sandstone, limestone and cell, cell भी आपको पता है, कि अगर वो thinly laminated हो जाए, तो stratification तो उसमें भी develop होता है, limestone में भी हमारा develop होता है, but massive limestone भी आपको मिल सकता है, और sandstone तो जाना ही जाता है, stratification के लिए, तो इसका right answer है tillite, tillite क्योंकि आपका unsorted material है, जो की glacier से deposit होता है, और जिसमें stratification नहीं मिलती है, चलिए आगे बढ़ते हैं, next question की तरफ, question number two है, which of the following sedimentary rock are formed by chemical precipitation, तो limestone सबा आप लोग को पता है, कि ये भी आपका chemical precipitation से develop होता है, sandstone आपका chemical precipitation से develop नहीं होता है, okay, chert भी आपका क्या है, क्रिप्टो किसलाइन से लिगा है, ये भी आपका precipitation से ही develop होता है, cell भी आपका precipitation से develop नहीं होता है, तो इसके दो आंसर है लाइमस्टोन एंड चर्ड देन कुश्चन नमबर थर्टीन उलाइट फोम इन एगेटिड वाटर, काउंड वाटर कंडिशन, कूल वाटर कंडिशन और नन देखें काउंड वाटर कंडिशन में यह इसलिए डवलप नहीं हो सकता है क्योंकि आपको पता है कि उलेटिक हमारे क्या होते, कंसेंट्रिक होते हैं और कंसेंट्रिशन तब डवलप होता है जब आपका फ्लेक्शुईशन इन वाटर रहे तो इसका राइट आंसर है आपका एगेटिड वाटर 10, question number 14, mineralogically mature sandstone are rich in यह मैंने आप लोग को sedimentary rock की series में आप लोग को बता था जब मैं sandstone की petrology को describe कर रहा था क्योंकि इसमें एक reason भी है, by bone reaction series हम सब लोग को बता है कि सबसे highest resistant mineral कौन सा है, quarts तो quarts की percentage जब आपके किसी भी rock में बढ़ जाती है तो उसकी maturity level ज़्यादा होता है, felspark यह की disintegrations हो करता है, mica भी और rock fragments भी जिनको हम लिथिक fragments भी बोलते है तो इसका right answer है quarts तो next question is heavy minerals heavy minerals are used to deciphering, provenance, involvement, diagenesis और none of the above तो heavy mineral analysis basically provenance को describe करती है क्यों? जैसे कि हम लोगोंने, मैंने heavy mineral analysis में आप लोग को बताया था कि सिवालिक का classification, तो सिवालिक का classification, एक classification basically based on the heavy mineral भी है तो heavy mineral के base base को तीन पार्ट में divide किया गया है तो आपका जो सबसे नीचे का है, जिसको हम लोगों सिवालिक बोलते हैं, sterolite, then आपका kainite, और then आपका horn blend तो यह भी हमारा classification है, सिवालिक का जो कि आपका heavy mineral के base पे ही हम लोगों ने describe किया है तो इसी के साथ, जो है, मैं आप लोगों से, जो है, यह आपका lecture series में यहापे complete करता हूँ और उमीद करता हूँ, कि यह आप लोगों की knowledge को enhance करेगा और अगर आप लोगों को यह पसंद आता है, तो please share कीजिए, subscribe कीजिए और अपने comments दीजिएगा, valuable comments हैं, वो मेरे लिए, तो please आप लोग comment जरूर दीजिएगा, like कीजिएगा और share कीजिएगा, अब आप मुझे आगया दीजिए, मैं जल्दी आप लोगों के साथ फिर से एक नहे lecture में मिलूँगा, तब तक के लिए